स्टूडेंट, अब हम Hybridization टेक्निक्स okra में कैसे करते हैं वो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। जो okra है उसको अभी मैं आपको फ्लोरल बायोलॉजी में भी बताई हूँ। इसको दूसरी भाषा में लेडी फिंगर के नाम से भी यह okra को जाना जाता है, जिसे हम ले, लेडी फिंगर भी कहते हैं। इसमें जो क्रोमोसोम की संख्या होती है वो two N equal to one thirty होती है। बोटेनिकल नेम जो इसका है अबेलमस्कस एस्कुलेंटस है। इसमें जीनस जो है अबेलमस्कस है और स्पीसीज जो होती है वो एस्कुलेंटस है। इसका जो प्लांट्स होता है वो एक से दो मीटर की लंबाई का होता है। इसमें जो लीफ होती है वो लीफ ब्लेड, कटावदार लीफ इसमें होती है। इसका जो फ्लावर होता है इस एपिकैलिक्स, then androecium, gynoecium, ये सारी चीज़ इसमें प्रेजेंस होती है। इसके बाद देखना है कि ये क्यों करते हैं ब्रीडिंग, इसमें क्यों कर रहे हैं okra में। किसी भी क्रॉप को इम्प्रूव करने के लिए हम ब्रीडिंग करते हैं। अब ब्रीडिंग की डेफिनेशन क्या है प्लांट ब्रीडिंग की? यह कला और विज्ञान है जिसके अंतर्गत हम पौधों के आनुवंशिकता के गुणों में सुधार करते हैं, उसे हम प्लांट ब्रीडिंग कहते हैं। तो हम इसके okra का जो प्लांट लिया है उसके हम okra में क्या चेंजेस ला रहे हैं उसमें कुछ ना कुछ इम्प्रूव करने के लिए कर रहे हैं। इसके बाद हम कैसे करते हैं, फ्लावर्स के हमको ऑर्गन्स पता होने चाहिए पहले तो। तो ये फ्लावर्स का आप देख रहे हैं, पेडिंकल नीचे था और ये एपिकैलिक्स है। ये जो रेड कलर पतला पतला इस लीफ जो दिख रही है एकदम, इसे हम एपिकैलिक्स कहते हैं। ये है वो सिंगल होता है, एपिकैलिक्स की संख्या दस होती है। इसके बाद है करोला जो येलो कलर का है, जिसे हम पेटल्स भी कहते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड नीचे ओवरी होती है। ये फ्लावर्स के चार पार्ट्स होते हैं। अब ये एंड्रोशियम पार्ट्स को, जो गाइनेशियम पार्ट्स जो है, उस गाइनेशियम पार्ट्स को अलग कर दिया है। देखिए नीचे जो है पेडंकल है जिसे फ्रूट स्टॉक होता है। ये जो ग्रीन कलर है वो ओवरी है, ये स्टिग्मा था डीप रेड कलर। इसके बाद आप देखिए ये एंड्रोशियम पार्ट्स को रिमूव कर रहे हैं, एंड्रोशियम पार्ट्स को रिमूव किया और इसमें स्टेमिन जो है एंथर प्लस फिलामेंट, और इसका जो फिलामेंट होता है बहुत स्मॉल साइज का होता है। अब करोला पर आइए, करोला में जो नीचे डीप रेड कलर होता है उसे हम क्या कहते हैं, क्रिम्सन स्पॉट। और जो ऊपर पर येलो कलर जो है उसे हम क्या कह रहे हैं, वहाँ पर लिम्ब होता है, नीचे क्ले होता है, जिसे हम क्रिम्सन स्पॉट कहते हैं। ये फ्रूट दिख रहा है, ये इस फ्रूट में जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस कंप्लीट हो गया है तो ये कंप्लीट फ्रूट तैयार हो रहा है। ये इसका मैच्योर फ्रूट लिया गया है, इसमें एपिकैलिक्स पेडंकल देन जो फ्रूट का साइज है इसमें दिखाया है। फ्रूट में जो ओवरी होती है, ये इसका जो ओवरी है वो पेंटाकार्पलरी ओवरी प्रेजेंस होती है इसका। इसमें देखोगे अंदर फाइव सीड बनते हैं, उसमें अंदर जो लोक्यूल्स होते हैं, प्रत्येक लोक्यूल्स में सिंगल सीड होता है। अब जो पेंटाकार्पलरी के कारण जो इसमें जो धागा रहते हैं साइड में वो पांच ही होंगे, और उसमें आप देखोगे कि वो सिंगल एक उसके बीच में एक सिंगल लोक्यूल्स होता है, वहाँ पर एक सीड सेट होता है ओवरी का। इसका जो हम दिखाए थे वो क्या था, टी एस काटे थे। अब इसका फ्लावर्स में आइए। फ्लावर्स में हम देख रहे हैं कि ये जो स्टिग्मा है डीप रेड कलर है, और इसका जो एंथर दिख रहा है येलो कलर के हैं। आप देख रहे हैं ये हाथ से मैं निकाल के मैंने दिखा रही हूँ, एकदम मैच्योर एंथर है, पॉलन ग्रेन निकल रहा है इसमें, एकदम डस्ट हो रहा है, तो ये एंथर निकाल दिया। इसके बाद ये जो डीप पर, पर्पल कलर दिख रहे हैं वो क्या है, स्टिग्मा। स्टिग्मा। इसके बाद नीचे रहता है ओवरी। फिर हम देखते हैं इमस्कुलेशन करना है। इमस्कुलेशन का जो टाइमिंग होता है, इमस्कुलेशन में एंथर को रिमूव करना होता है, उसके लिए टाइमिंग जो होता है तीन से पाँच होता है। फिर उसके लिए बड किस टाइप का बड हम सेलेक्ट करेंगे इमस्कुलेशन के लिए, मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है कि हम किस बड में इमस्कुलेशन कर रहे हैं। अनओपन जो फ्लावर बड होती है वो हम इमस्कुलेशन में सिलेक्शन करते हैं उस बड को। इसके बाद क्या करते हैं ना, तो वो इवनिंग में तीन से पाँच कर किया जाता है। उस समय स्टिग्मा जो होती है वो रिसेप्टिव नहीं होती है और एंथर भी एक्टिव नहीं होते हैं। इसके बाद देख रहे हैं कि उसका जो कैलिक्स, इपीकैलिक्स और करोला तीनों को रिमूव कर दिया, तो उसमें दो पार्ट्स दिखाई देंगे इसके बाद, एंड्रोसियम और गाइनेशियम। इसके बाद देख रहे हैं कि इसका जो इपीकैलिक्स है और कैलिक्स है, करोला है, दोनों को रिमूव किया जा रहा है फोर्सेप की हेल्प से। अगर कोई भी लीफ अगर वहाँ पर है डिस्टर्ब कर रही है तो उस लीफ को कट भी कर दिया जाता है। आपको देख रहे हैं ये इपीकैलिक्स और कैलिक्स को रिमूव कर दिया। अब हम शुरू कर रहे हैं किसमें, करोला में। हाँ, करोला को भी रिमूव कर दिया जा रहा है। अब इसके बाद हमको स्टिग्मा है, उसे हम स्टिग्मा कहते हैं। Stigma style plus ovary is equal to गाइनेशियम पार्ट्स। ये मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, ये फीमेल ऑर्गन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में क्या आता है? स्टेमिन। अब इसमें क्या है? स्टेमिन में एंथर प्लस फिलामेंट, एंथर और फिलामेंट दोनों को रिमूव कर दिया या अलग करके दिखा दिया तो उसे हम क्या कहते हैं? स्टेमिन, या उसी को हम कहते हैं एंड्रोशियम। ये देख रहे हैं, इसका जो एंथर है उसको भी रिमूव किया। और इसके बाद जब भी हम इमस्कुलेशन करते हैं तो हमको ब्रीडर किट की आवश्यकता रहती है, forceps, scissor, camel brush, butter paper bag, tag, इन सब की आवश्यकता पड़ती है। अगर ये चीज़ नहीं है तो हम इसको नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसका जो फ्लावर होता है ये बाइसेक्सुअल फ्लावर है, क्योंकि बाइसेक्सुअल क्यों है? क्योंकि इसमें जो मेल ऑर्गन्स और फीमेल ऑर्गन्स, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो हैं वो एक ही फ्लावर में होते हैं, उसे हम बाइसेक्सुअल फ्लावर कहते हैं। ये सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप भी होती है। इसमें आप देखिए कि इसका जो एंड्रोशियम पार्ट्स होता है वो पूरा रिमूव कर दिया गया है, अच्छे तरीके से रिमूव कर दिया जाता है, कोई भी एंथर उसमें रहने ना पाए। इसके बाद हम क्या करेंगे, एंथर को रिमूव कर दिया और जो भी हल्का एंथर लगा हुआ है तो उसको अच्छे तरह से निकाल दिया जाता है, कैलिक्स को भी हटा दिया जाता है। और इसके बाद हम जब ये इमस्कुलेटेड बड तैयार हो जाती है तो हम इसको वापस बटर पेपर बैग से कवर करेंगे। इसका जो अभी देखिए इसमें कुछ एंथर लगा हुआ है, उसको मैं रिमूव कर रही हूँ। पूरी तरह से इसमें एंथर को हटाया जाता है यहाँ से, तभी इमस्कुलेटेड बड तैयार होती है। ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स इसको एकदम दिखाना है तो इसको वो चीज़ पूरा रिमूव कर दीजिए, जो एंड्रोशियम पार्ट्स जो है उसको पूरी तरह से रिमूव कर दिया। अब तैयार हो गया है इमस्कुलेटेड बड। अब मैं इसको बटर पेपर बैग की हेल्प से इसको कवर कर दूँगी। बटर पेपर निकाला और इसको वापस बटर पेपर बैग और क्लिप्स की हेल्प से इसको वापस कवर कर दिया ये, जिससे कोई भी इंसेक्ट या किसी भी तरह से कि जैसे हवा के द्वारा भी कोई पॉलन ग्रेन कहीं से उसमें स्टिग्मा पे टच ना होने पाए, इसके लिए बटर पेपर बैग से हम कवर करते हैं। फिर हम सेलेक्ट करते हैं मैच्योर फ्लावर को, जिसके जो पॉलन ग्रेन है जो मैच्योर दिख रहे हैं, एकदम येलो कलर का पॉलन ग्रेन डस्ट हो रहे हैं। इस फ्लावर को लिया, ये डिफरेंट वैरायटी का फ्लावर है, बी वैरायटी। अब हम कैमल ब्रश की हेल्प से इसके पॉलन ग्रेन को ले लिए। अब हम वापस मॉर्निंग में आठ से दस के बीच में इसके मॉर्निंग में हम क्या करते हैं, इसमें पॉलिनेशन करते हैं। पॉलिनेशन करते हैं तो हम इसका जो पॉलन ग्रेन लिए हैं, देखिए दूसरी वैरायटी का फ्लावर का और उसकी स्टिग्मा पे कैमल ब्रश की हेल्प से डस्ट कर दिए गए। अच्छे से डस्ट कर दिया जाता है जिससे कि वो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस उसका कंप्लीट हो सके। वापस डस्ट कर दिया। अब इसके बाद पॉलिनेशन प्रोसेस जो होता है वो देखिए पूरा कंप्लीट कम्प्लीटली हो गया, उसका पॉलन ग्रेन डस्ट हो गया है। अब इसको अच्छे तरह से पॉलिनेशन कर दिया गया है। देखिए स्टिग्मा ओपन स्टिग्मा पे दिखा दिया गया है और इसके बाद इसको वापस बटर पेपर बैग से कवर कर दिया जाता है, जिससे किसी भी तरह का अदर पॉलिन ना उसमें इंटर कर सके। ये बटर कवर कर दिया पॉलिनेशन के बाद और एक स्मॉल साइज़ का इसमें टैग को भी बांधा जाता है। उस टैग में हम इंफॉर्मेशन लिखते हैं, उस उसमें पॉलिनेशन का टाइमिंग, डेट, किस वैरायटी का पॉलिन लिया है वो लिखा जाता है, इमस्कुलेशन का टाइमिंग एंड डेट, वो किस वैरायटी का हम पॉलिन ग्रेन जो ले रहे हैं, वो जिसको हमने इमस्कुलेटेड किया है, फीमेल बनाया है, वो कौन सी वैरायटी है वो हम इमस्कुलेटेड वैरायटी में लिखेंगे। और दूसरा मॉर्निंग में हमने जिसको जिसका पॉलन ग्रेन लिया है उसका इंफॉर्मेशन टैग में लिख करके उसमें कवर कर दिया जाता है। वापस उसी फ्लावर जो बड है जिसमें हमने मस्कुलेशन एंड पॉलिनेशन किया है, और जिससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इस बड में हमने हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक्स किया था। देखिए इसको ये लिख के बाँध दिया गया। Thank you very much.